हेलो दोस्तों, आज हम M.Com ft year के जो है पेपर्स को देखेंगे। Organization theory and behavior, ये M.Com ft year का जो है पहला पेपर है जो होता है दोस्तों सौ सौ मार्क्स का। इसमें दोस्तों क्या होता है कि पाँच क्वेश्चन दिए गए होते हैं। पाँच क्वेश्चन में जो पहला क्वेश्चन होता है वो कंपलसरी होता है, पहला क्वेश्चन कंपलसरी होता है। और जो दो दो और खंड होते हैं, सेक्शन ए और सेक्शन बी, इसमें से भी जो है दो दो क्वेश्चंस करने होते हैं। तो चलिए देखते हैं क्या है इसमें। इसमें पहला क्वेश्चन है, answer the following question is not more than two hundred word. मतलब जो दोस्तों दो सौ शब्दों में लिखना है, दो सौ शब्द से अधिक ना हो, दो सौ शब्द में लिखना है। पहला क्वेश्चन है, what do mean by human resource relation movement. मानव संबंध आंदोलन से आप क्या आशा है, मानव संबंध आंदोलन से आपका क्या आशा है। Define the synergial model of organisation behaviour, संगठनात्मक व्यवहार के साहचर्य मॉडल को परिभाषित कीजिए। तीसरा है, what is equity theory of motivation, अभिप्रेरणा का समता सिद्धांत क्या है। चौथा है दोस्तों, state with example the concept of servant leadership, सेवक नेतृत्व की अवधारणा को उदाहरण सहित बताइए। पांचवा question, throw light on the significance of adaptation to organisational change, संगठनात्मक परिवर्तन में अनुकूल के महत्व पर प्रकाश डालिए। ये तो पहला क्वेश्चन था दोस्तों। इसमें पांच क्वेश्चन दिए रहते हैं जो प्रत्येक क्वेश्चन चार मार्क्स के होते हैं, तो पाँच मार्क्स ये मिला के बीस मार्क हो गए। तो ये बीस नंबर का पहला खंड था। सेक्शन ए दोस्तों, खंड आ, इसमें क्या होता है कि निम्नलिखित दो प्रश्नों के उत्तर दीजिए। प्रश्नों का उत्तर एक हज़ार शब्द से अधिक नहीं होना चाहिए। तो दोस्तों एक हज़ार शब्द से अधिक नहीं होना चाहिए। तो, तो देखिए दोस्तों, दूसरा क्वेश्चन है ये, what is the project organisation, describe its organisational structure and condition require the creation of project organisation. एक परियोजना संगठन क्या है, इसके संगठनात्मक ढांचे तथा परियो-, परियोजना संगठन के निर्माण हेतु आवश्यक शर्तों की व्याख्या कीजिए। ये क्वेश्चन हो गया दोस्तों। तीसरा क्वेश्चन है, what do you understand by perception, elucidate its nature and factors influencing perceptions of employees in a company. अनुभूति से आप क्या समझते हैं, इसकी प्रकृति एवं एक कंपनी में कर्मचारी की अनुभूति को प्रभावित करने वाले कारकों को स्पष्ट रूप से समझाइए। दोस्तों चौथा क्वेश्चन है, what do you mean by leadership, explain the qualities of a good leader and also throw light on the need of emotional intelligence for leaders. नेतृत्व से क्या आशय है, एक अच्छे नेतृत्वकर्ता के गुणों को समझाइए एवं नेतृत्वकर्ताओं के लिए भावनात्मक बुद्धिमत्ता की आवश्यकता पर भी प्रकाश डालिए। पांचवा क्वेश्चन दोस्तों, what do you mean by work, work place politics, politics, what do you mean by work place politics, discuss the reason and impact of work place politics in a company. कार्यस्थल राजनीति से आपका क्या आशय है, एक कंपनी में कार्यस्थल राजनीति के कारणों एवं प्रभाव पर चर्चा कीजिए। अब दोस्तों सेक्शन बी पर चलते हैं। सेक्शन बी है कि ये जो इसमें भी दो क्वेश्चन, दो दो क्वेश्चन दिया है, इसमें पाँच पाँच सौ से शब्द से अधिक नहीं होना चाहिए, कम से कम पाँच सौ शब्द ये जो है क्वेश्चन का आंसर देना है। तो देखिए दोस्तों सिक्स, सिक्स नंबर पे देखिए ए नंबर का क्वेश्चन क्या है, what is informal organisation, describe its merits. अनौपचारिक संगठन क्या होता है, इसके गुणों की व्याख्या कीजिए। अगला है comment on the relevance of the scientific management in present day business organisation. आज के व्यावसायिक संगठन में वैज्ञानिक प्रबंध की प्रासंगिकता पर टिप्पणी कीजिए। अगला क्वेश्चन है state, state the psychological factor involve in the understanding of organisational behaviour. संगठनात्मक व्यवहार को समझाने में सम्मिलित मनोवैज्ञानिक कारकों को बताइए। इसका बी वाला है question, what is the organisational culture and why it is important. संगठनात्मक संस्कृति क्या है और यह किस लिए आवश्यक है। आठवां question, what do you mean by learning, explain types. अधिगम से आपका क्या आशय है, इसके प्रकारों को समझाइए। Describe the psychology, psychologic theory of personality. व्यक्तित्व के मनोवैश्लेषिक सिद्धांत की व्याख्या कीजिए। अगला question, define employee morale and state measure to boost it. कर्मचारी मनोबल को परिभाषित कीजिए एवं इसे बढ़ावा देने वाले कदमों को बताइए। इसका B number, what is organisation development, explain its benefits. संगठन विकास क्या होता है, इसके लाभों को समझाइए। इस प्रकार दोस्तों ये M.Com st year का जो पहला पेपर है ये था। आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा।